हलो फ्रेंट्स एक बाइब फिर आपको बहुत स्वागत है और फ्रेंट्स आज की वीडियो प्रतेइक इस्टुडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा खास होने वाली है आप उत्रप्रदेश के किसी भी कॉल्ज ए उनिवर्सिटी की स्टुडेंट्स हैं तो प्लीज इस वी वीडियो को अपने अधर फ्रेंट्स के साथ भी सेयर कर दें ताकि अधर इस्टुडेंट्स को भी इस वारे में जानकारी मिल सके तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हूं उससे पहले मैं आपसे एक बार गुजारस करना चाहूंगा कि अगर अभी जब आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यूपी स्कॉल्सिप से समधित लेटेस्ट न्यूज के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके वैल आइकन को जुरू प्रेस कर लिजेगा और जैसे कि आप इन स्कीन पर देख सकते हूंगे आधार बिनान नहीं मिले पर से लिंक इसके साथ ही और भी कही सारी चीज़ी यहां पर बताई गही है जैसे आपको फॉलो करना होगा उसके बाद ही आपका जो फॉर्म है वो ऑनलाइन फिल किया जाएगा सैचिक सैटर दोजर बीस से किसमे चातपरती वा सुल्क पृति पूर्ती का कारिकरम जारी कर दिया गया है चातपरती देने में सासन ने नियम में परिवर्तन किया है इस वार से चातपरती वा सुल्क पृति पूर्ती खाता नंबर के बजाए आधार नंबर के बेस पर जार मिलेगा डिटेल से यहां पर मतलब है कि जो spelling आपके नेम की फादर नेम की और आपकी डेट अवर्ट ठीक है ये सारी चीजे जो spelling आपके आधार कार्ट पर लिखी हुई है वही spelling और आपकी मांक सीट पर भी होना चाहिए क्योंकि इस बार आपके आधार का authentication यानि की verification किया जाएगा और online verification के बाद ही आपका जो form है वो submit होगा इसके साथ यहां पर आप देए सकते हैं बहीं चाहतरों के आधार नंबर का authentication उनके बाद ही online होने की वैवस्ता की जा रही है चाहतवर्थी वा सुल्क पृति पूर्थी में सासने ने निर्देश जारी की हैं जिला समाच कल्यान अधिकारी अनिल कुमार ने बताया कि पूर्व में चाहतवर्थी वा सुल्क पृति पूर्थी वैंक खाता नंबर के हिसाब से जारी होती थी लेकिन आप खाता नंबर क के वज़ाए आधार नंबर के वेस्ट पर जारी होगी प्लीज इस वीडियो को अपने अधर फ्रेंड्स के साथ ज्यादा ज्यादा सेर कर दीजे तक कि सभी इस्टूडेंट्स को इस बारे में जानकारी मिल सके और तो पर इसका कोई भी इस्टूडेंट्स चात्वर्ति के लिए आवेदन करने से बंचित नारभ है इसके साथ ही अगर भी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करते हूँ वेली कि नको प्रेस कर लिजे आधार नंबर के ओनलाइन वेरिफिकेशन चात्र पिता के नाम वा लिंग आधी डिटेल के सत्यापन के बादी ओटीपी जनरेट होगा उक्तो टीपी आवेदन फॉर्म में डालना होगा ओटीपी के विना आवेदन फॉर्म मानने नहीं होगा इसलिए सभी चात्र चात्राइब अपने नाम और इसके साथ साथ जन्युतिति आधार स्पेलिंग आधी में गलबली होने पर आधार कार्ड हाई स्कूल वा इंटर्मिडिट की मार्क सीट के अनुसार ठीक कराने काफी स्टूडेंट्स के आधार कार्ड में यहाँ पर में से स्पेलिंग होती है काफी बड़ी संख्यामे स्टूडेंट्स को यहाँ पर प्रॉब में आपको किसी भी समस्या का सामना ना करना पड़े सभी चातर चातरां अपने वैंक खाते को आधार कार्ट से भी लिंक करा ले इस बारे में भी यहाँ पर जानकारी दी गई है आधार नमबर से वैंक खाता लिंक ना होने पर चात्वर्ति का भुक्तान नहीं हो सकेगा यहाँ पर आप कुछ साफ साफ बताय गया तो इस चीज़ का आपको खास दियान रखना है इसके साथ ही आधार कार्ड ना होने पर चात्वर्ति कार्क्रम पर जुलाई से शुरूओगा पूर्ब दसम कच्छाओं में 24 चुलाई से 20 अगस्त तक वा दसमोतर कच्छाओं में 21 से 25 अगस्त तक चातर चातरों के ओनलाइन आवेदन होना है दोस्तों जैसे ही यहाँ पर UPS कॉलसेप के लिए ओनलाइन आवेदन स्टार्ट हो जाते हैं तक यह सो मुच पर वाचिं इस वीडियो